जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, रूपा the kitchen में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। काफ़ी टाइम बाद अब रेसिपी हम वापस शुरू करी है और इतने दिनों टूर के जो है वीडियो आ रहे थे, आप लोगों ने देखिए और देख के लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स। लाइक नहीं होते हैं, कमेंट्स तो होते हैं। और आज बना रही हूँ मैं Mawa ki Barfi घर पे ही दूध से। यहाँ डेढ़ से दो किलो मैंने जो है दूध लिया है और उसे बहुत अच्छे से जो कंटिन्यूसली उबाल रही थी, चलाई जा रही थी। और इस तरह से जब थिक हो गया है तो उसमें मैंने एक कटोरी चीनी डाली है स्वाद के अनुसार, मतलब कम या ज़्यादा। और इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे रबड़ी जैसा टेक्सचर आ गया है, ये देखिए। और अब इसके अंदर डालेंगे फ्लेवर। फ्लेवर के लिए यहाँ पे चार से पाँच इलायची ली और उसे छिलके जो है अच्छे से पीस लेंगे। इलायची का फ्लेवर अच्छा लगता है। और बस इसे भी जो है इस तरह से एक बार मिक्स कर देंगे। और अब इसके अंदर जो है डालेंगे अपन नारियल का जो है बुरादा होता है, रेडीमेड मिल जाता है आसानी से। जो पहले तो जो है ये मैंने मावा बनाया है घर पे ही, वो लेंगे। और जितना मैंने मावा बना है अभी ये, उतना ही मैंने जो है नारियल का ये देखिए ये बूरा लिया है, खोया ले लिया है, दोनों बराबर मात्रा में है ये। और इनको भी कर देंगे बहुत अच्छे से मिक्स। ये घर के दूध से ही एक बहुत अच्छी मिठाई बनके तैयार होगी, बिना मिलावट वाली। दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और उधर जो है थाली में पहले से ही अपन थोड़ा सा घी लगा के तैयार रखेंगे। और इसमें अच्छे से जमा देंगे। बहुत ही जल्दी ये घर पे मिठाई बनके तैयार होगी। फ्रेंड्स बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और मेरे सारे वीडियो फुल वॉच कीजिए और लाइक भी किया कीजिए फ्रेंड्स। आप कमेंट्स तो करते हैं, मैं देख रही थी इतने टाइम से, और मैं आप लोगों की भी वीडियो देखती हूँ, लाइक और कमेंट्स करती हूँ फ्रेंड्स। पहले एक बार कट लगा लेंगे ताकि बाद में जो है निकालने में आसानी रहे। और इस तरह से कट लगा के एक घंटे छोड़ देंगे और बाद में सारी बर्फ़ी निकाल लेंगे। वीडियो कैसे लगा फ्रेंड्स बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री कृष्णा।